एवरीवन, ये है और मैं हूं कविता।
लावनी।
आज हम ये सारे फिंगर पपेट्स, लाइट हाउस, ये ट्री, ये बज, ये रॉकेट, इन सब का बेस क्या है? एक सर्कल। उससे हम चीजें बनाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इन सभी चीजों को बनाने के लिए हमारा बेस क्या लगा? हमारे लगा एक रेक्टेंगल पेपर, और उसको हमने राउंड शेप कैसे देनी है, तो उसको राउंड शेप उसकी साइड्स पे हमने लगाना है ग्लू। लगाओ लगाओ, शाबाश, वेरी गुड। और उसको सर्कल करके फोल्ड करो। हम्म, पकड़ो अपने हाथ से, इसे जोर से पकड़ के रखो, पकड़ो। ये बन गया आपका सर्कल ग्लू से। इन सब का बेस, ये लाइट हाउस, ये ट्री का बेस, ये हैंड, ये लाइट हाउस, बस इन सब का बेस ये है। और उसके बाद क्या करना है, हमने ये इसके ऊपर ग्लेस पेपर चढ़ा लीजिए या आप सेम कलर का चार्ट ले लीजिए। उसके बाद हमने खिड़कियां कैसे बनानी है, छोटा एक स्क्वायर कट करके उसमें हमने कलर से फिल कर देना है। जैसे ये लिया स्क्वायर, उसका स्क्वायर कट करके उसको ऊपर फिल कर दिया और इसको कट कर देना, उसको चिपका दिया। और सेम ऐसे ये हाउस लिया, उसके फोर स्क्वायर लेके उसको कट करके हाँ ट्री बनाया।
और हमने ये ट्री बनाया है,
ये बताओ ये आपने कैसे बनाया?
लाइट हाउस।
हाँ लाइट हाउस, लाइट हाउस के पहले
पहले हमने इसकी चाट ली, फिर इनकी खिड़कियां ली, फिर इनका दरवाजा लिया,
हाँ इस पे, हाँ फिर उसको सर, हाँ और फिर हमने यहाँ पे सर्कल सर्कल बनाया। और किससे चिपकाया हमने?
फेविकोल
फेविकोल से। और ये पे हमने क्या किया, इस छत पे क्या किया हमने, डायमंड शेप ड्रॉ करके
वो चिपका दिया।
चिपका दिया। और खिड़कियों पे आप जैसे मर्जी दे दीजिए, चाहे स्क्वायर दे के उसके ट्रायंगल कर दीजिए, चाहे रेक्टेंगल कर दीजिए।
और चार्ट पेपर
उसके अगर छोटे छोटे टॉयज आपके पड़े हैं तो उसके सॉल्व आउट कर सकते हैं। अब ये बताएगी ये बज कैसे बनाया हमने।
हमने पहले ये लिया ना, फिर हमने ये स्ट्राइप्स ली, फिर हमने इसकी टू तीन ली,
हाँ ब्लैक वाला लिया और उसको टू स्ट्राइप्स, हाँ हाँ एंटीनाज लिए, और फिर हमने ये पेंसिल से ड्रॉ, फिर हमने विंग्स कट करके चिपका दिए।
फिर हमने इसकी विंग्स ली, पेन, फिर हमने इसके आईज ब्लैक कलर से बनाई।
हम्म हाँ और ये हमने कैसे बनाया, पहले ऐसे ही हमने सेम वो सर्कल बनाया और उसमें से सीजर से कट कर लिया और इसमें लाऊ ने हैंडी रखा और उसको हैंड शेप में कट कर दिया।
ये है बज।
और फिर ये हमने लीफ बनाए।
और इसको रखो अब। Next one is rocket. Rocket कैसे बनाया हमने? डिस्क्राइब करो।
हमने पहले एक ट्रायंगल लिया फिर हमने एक तीन सर्कल लिए फिर हमने इसके ये लिए।
हाँ। सर। हाँ। हाँ। हाँ ट्रायंगल लेके साइड्स पे चिपका दिए। ये हमने ट्रायंगल लेके सौ डॉट से उसको चिपका दिया। और वो, और इसकी बेस के लिए आप अगर अब लॉकडाउन है तो कुछ नहीं अवेलेबल, आपकी पुरानी नोटबुक है ना, उसका ये मटेरियल बाहर वाला साइड यूज कर लीजिए।
ब्लैक चार्ट ले ब्लैक चार्ट भी ले लेना आप लोग।
ये पुरानी अंदर अंदर वाली नोटबुक्स भर चुकी हैं, उसको छोड़ के ये वाला बटन यूज कर लीजिए, ऊपर ग्लेस पेपर या कुछ भी लगा दीजिए। उसके बाद हमने ये बनाया ट्री। ट्री के लिए भी सेम हमने यूज किया। और इसके लिए हमने लीव्स कैसे बनाए, सीधे पकड़ इसको हमने क्या किया, ये पहले एक लिया, उसको रेक्टेंगल शेप का लिया, उसको हमने लीव शेप में कट कर लिया, लीव शेप में कट कर लिया। और उसकी जो जुड़ी हुई साइड है स्टैंडिंग लाइन वाली, उस पे ऐसे, सॉरी बाहर वाली साइड पे कट लगा दिए, जो सेमी सर्कल वाली साइड है उससे तो खोलोगे तो ऐसे लीव्स बन जाएंगे। वो लीव्स को हमने चिपका दिया,
मुझे तेरा मेरा कर रहा है।
इससे वो बन गए। अब हमने इससे ऐसे हैंड पपेट्स भी बनाए। हैंड पपेट के लिए भी हमने सेम वही राउंड फिगर यूज किया और उसके ऊपर लाइन को ड्रॉ करके बना दिया। और ऐसे ही हमने जिराफ बनाया। जिराफ भी सेम ही, जिराफ कैसे बनाया डिस्क्राइब करो।
ये हमने एक चार्ट ली, फिर हमने इसकी एक शेप ली, फिर हमने उसके पेपर चिपका दिया, फिर ब्लैक कलर से करा आउटलाइन।
हाँ, उसको राउंड बनाया, से चिपका दिया, हाँ कलर कर दिया, वेरी गुड। अब ये हमने एक फ्रॉग बनाया। फ्रॉग कैसे बनाया हमने?
एक चार्ट ली और इसका ऐसे मुंह का लिया चार्ट पेपर, फिर हमने इसके ब्लैक कलर से कर लिया डॉट।
हाँ, डॉट्स बना दी और हमने उसकी टंग बना दी। और ये है कैटी।
मम्मा हम ये उठा ले।
हाँ, इस तरह देख सकते हैं, हमें एक सिर्फ एक बेसिक चीज बच्चे को सिखा के उसको बहुत सारी क्रिएटिव चीज बनानी सिखा सकते हैं। इसका, इससे बच्चा खुश भी रहता है और, और लॉकडाउन में न्यू टॉयज तो मिल नहीं सकते, इससे बच्चा बहुत देर तक खेलता रहता है। होपफुली ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और लॉकडाउन आज हम रोज सेवन ओ क्लॉक या एट ओ क्लॉक तक शाम को एक वीडियो अपलोड करते हैं। इन आप एपिसोड वर्ड प्लेलिस्ट में जाके लॉकडाउन सीरीज को सारी एक्टिविटीज को चेक कर सकते हैं। Bye bye, have a good day, see you in the next video.
उन्होंने।